तू कबीर साहेव की है ठीक है, जितना बोले धन्लेवार कोई जर्वत नहीं जोर से बोलने का जोर से सुनो वस हम लोगों के लिए यक्तिका करूप से सोचने आपने हो जितनी लोग बैठे हैं, इतनी लोग सोचें, बाकी लोगों को छोड़ दो हमारे लिए सबसे जादे मुल्यवान क्या है? सब के लिए अपने अपने लिए, सबसे जादे मुल्यवान क्या है? बहुत सी चीजों का मुल्य है न? सोना, चांदी, हीरा, जवाहरा, और भी घर, मकान, गाड़ी, घोड़ा, बार, बच्चे सबसे जादे मुल्यवान क्या है? वो जानते हैं, वो है अपना जीवन वो है अपना जीवन सब का अपना अपना जीवन बहुत मुल्यवान है इस जीवन को हम खरीद करके नहीं लाए है मुल्यवान का मतलब अमुल्य कर सकते हैं इसे हम खरीद करके नहीं लाए हैं कि जाओ, पैसा लेलो और जीवन खरीद के ले आओ नहीं नहीं यह जीवन हमें गिट के रूप में मिला है एक उपहार है माता-पिता, परिवार, समार और एक प्रकिती की पूरी सत्ता सबके समवेत सहयोग से हमारा जीवन खड़ा है हर अंग मुल्यवान है इसका हर अंग मुल्यवान है पुरा जीवन मुल्यवान है क्या हम अपनी आँखों को पैसे के बदले बेच सकते हैं हाथ बहर को बेच सकते हैं इसके अंदर और भी तमाम अवियोव हैं किटिनी हैं, फेफड़ा है, घिरदय है, बहुत सी चीजे हैं क्या उन सब को हम पैसे लेटर के बेच सकते हैं कम मुल्यवान हैं? आप सोचेंगे न थोड़ा सा भी तो आपको लगेगा इतना मुल्यवान जीवन पातर के क्या मैं सच्मुल इसके महत्त को समझ रहा हूं? इसके महत्त को समझ रहा हूं? नहीं समझते हैं जब तक हमारे पास जो चीज रहती है तब तक उसके महत्त को नहीं समझते हैं जब वो चीज हमसे जुदा हो जाती है, अलग हो जाती है, तो फिर उसकी याद आती है, तो उसका महत तो समझते हैं, अज़े नहीं समझ रहे हैं, इन हाथों के महत तो को समझ रहे हैं, नहीं समझ रहे हैं, क्यों सहज काम करते हैं, सब करते हैं, इन हाथों का महरत आपको सही तब पता चलेगा, जिसी दिन यह हाथ किसी कारण से कटकर अलग हो जाएगा चांते हैं न उस समय क्या लगेगा? मेरे हाथ थे, थे, कितना महत्तो उस समय लगेगा? आखों के महत्तो को नहीं समझ रहे हैं आखों के महत्तो को हम तम समझेंगे जब हमारी आख चली जाएगे शही है? अभी नहीं बता चल रहा है आख कितना मुल्यवान है इन आखों का सही उप्योग क्या करना चाहिए? नहीं समझ पा रहे हैं एक अंधविद्यालय में एक बाली का गीत गा रही थी कोई कारिकरम था उसमें वो गीत गाने लगी खड़े हो गड़े गीत का भाव क्या था? गीत का भाव था कि हे प्रभू मैं गुलाब के फूल की सुगन्दी लेती हूँ गुलाब के फूल का इसपर्स करती हूँ सुर्य के प्रकाश को महशूश करती हूँ, उसकी धूप को महशूश करती हूँ समुद्र के गर्जना महसूश करती हूँ, उनकी लहरों को इसपर्स करती हूँ लेकिन समुद्र को देख नहीं सकती मा की गोद में बैठती हूँ मा के वातसल लिकास ने का प्रेम का अनभों करती हूँ लेकिन हे प्रभू मैं मा के चेहरे को नहीं देख सकती कितना दर्द है जिसकी आँख नहीं है और आज हमारी आँख है कौन सा बात तो समझ रहे हैं इसा मसी जा रहे थे रास्ते में देखा कि एक आदमी सराब पिया है और लेटा हुआ है गाली दे रहा है आदमा ने का अरे भाई सुनो इतना बड़िया जीवन पाए हो तुम सराब पिकरके लोगों को गाली क्यों दे रहे हो जब सीर उठाय देखा कि इसा मसी है उनों में कहा कि मैं तो मरने वाला था मैं तो मरने वाला था लेकिन आप मुझे जिन्दा कर दिये आप मुझे जिन्दा कर दिये अब मैं क्या करूं इस जीवन का सराब न पीओं तो क्या करूँ उन्होंने सूचा क्या जिंदा राने का यही पल है कि सराब पीए आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं एक आदमी एक इस्तरी के पीछे वेशिया के पीछे भागा चलागा रहा है उन्होंने का रुको तुम क्या कर रहे हो, इतनी अच्छी आठी हैं और तुम कहा जा रहे हो, क्यों ऐसा कर रहे हो, तुम अपने जीवन को क्यों बर्बात कर रहे हो, उन्होंने फिर देखा कहा अच्छा पीशा है, कहें मैं तो अंधा था, मैं तो अंधा था, आपने मुझे अगे बढ़ते हैं फिर देखते हैं एक आधी फांसी लटकाने के फंदा ले करके बिल्कुल लगा हुआ है उनका रुको भही रुको रुको उनक्या कर रहे हो क्यों फांसी का फंदा लगाने जा रहे हो उनका फिर देखा अच्छा आप इसा ने ने और जाइब में सावधान फिर से जन्दामीय और मोरी पंदा मिर्जीन के जीवन आट की विसुना कवी दूई विष्या की पीछे भागे जीवन को समाप्त करे जीवन के महत्तो को हम नहीं समझ पाते हैं कब समझेंगे कब समझेंगे मैं बताओं क्रम से चलता हूँ किसी जवान से पूछो कि बटे तुम्हें एक चीज हम देना चाहते हैं और जो आप मांगोगे वो मिलने के लिए पूरी गारेंटी है क्या चाहिए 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 हो क्या कहेगा यदि आप दे सकते हैं कुछ कर सकते हैं मेरे लिए एक ही काम करिए मेरा बचपना लौटा दीजिए क्या कहेगा वो मेरा बचपना लोटा दीजिए कच्छा एक का एक बार वित्यारती फिर से बना दीजिए तब देखना मैं कैसे पढ़ता हूँ और कैसे वियायब करता हूँ शिक्षकों से, माता पीता से कैसे मैं नेतिक होता हूँ जब वो बचपने में था बच्चा था तो बचपने का महत्तो को नहीं समझाता कब समझ रहा है? जवान हो करके ठीक है? लेकिन जवान अभी नहीं समझ रहा है जवान नहीं समझ रहा है बुढ़े उसे पूछो बाबा जी, आपको कुछ चीए क्या चीए जो हम दे सकते हैं अब हम दे सकते हैं, गारंटी मानो तो क्या कहेगा? बेटा कुछ देना ही है न, तेक बार मेरी जवानी लोटा दो क्या कहेगा? एक बार मेरी जवानी लोटा दो फिर देखना जीवन कैसे जिया जाता है जवान था तब नहीं समझा कब समझ रहा है? जब वो बुढ़ा हो गया बुढ़ा हो करके जवानी के महत्त को समझ रहा है जवान हो करके बच्पने के महत्त को समझ रहा है और आपको बताओं इस पूरे जीवन के महत्त को आप तब समझेंगे जब आप मरने के करीब पहुँच जाएंगे लोग कहेंगे बस कुछ घंटे का ये महमान है तब कहेंगे ओफ, कितना मुर्लेवान जीवन था जीवन खतम हुआ, तो जीने का धंग आया जब बुझ गई समा, तो मा फिल में रंग आया ऐसे होता है न, ऐसे होता है और मैं समस्ता हूँ, हम लोग जिस धंग से जी रहे हैं, मैं फिर से करा हूँ, हम लोग जिस धंग से जी रहे हैं, द्वास एक पर observation कर लिजे आप, छागे अपने आपको, क्या सचमुच मरणा संद में, जब मैं मरण के निकट होंगा, मौत के करीब होंगा, तब मेरी मानशी तश हो गी, क्या मुझे ऐसा लगेगा, मैंने अच्छा जीवन जिया, सखल जीवन जिया, यह महसूस करने वाले हैं, या अपसूस बरा समापन करने वाले हैं, बहुत लोग तो, मैं समस्ता हूँ, हम एसे भाउट लोग, अन्त में इतना अफसूस बरा समापन करेंगे, इन करने वाले हैं क्या हो जानते हैं उनके जो बहुत बड़ा अफसोस वाला एक वाग के होगा जीवन में सबसे बड़ा अफसोस वाला वाग की है वो कहूं से जानते हैं या मैं कर सकता था क्या कहेगा मैं कर सकता था जीवन को पवित्र बना सकता था मन को निर्मन बना सकता था जीवन का मैं कल्यान कर सकता था जिस समय जिन समयों में जिस शक्ति से मैंने संसार में ये वैपवड हो रहा ये संसार की विद्धि की है इन ही समयों में इन ही शक्ति से मैं अपना जीवन का कल्याण कर सकता था लेकिन अब नहीं कर पाया कितना बढ़ा अपसोस है जो सचमुद जिसने कर लिया वो क्या कहता है अंत में या मैंने कर लिया क्या कहेगा या मैंने कर लिया आप क्या नभो करना चाहते हैं आप क्या नभो करना चाहते हैं क्या यह अफसोस करते ही भी जीवन का समाप्त करने वाले हैं कि यह मैं कर सकता था या यह सोच करते समाप्त करने वाले हैं या मैं कर लिया कौन है सफल बताईए कौन है मैं तुम इजे दन करता हम अधिया उसरा है जीवन के स्क्रिप्ट को आप बदर सकते हैं फिर से लिख सकते हैं नया जीवन निर्मान कर सकते हैं हम कहां मरेंगे कहां कैसे मरेंगे ये हम नहीं जानते हमारे वश में नहीं हैं किर से कह रहा हूं कहां मरेंगे कैसे मरेंगे ये हमारे वश में नहीं है लेकिन कैसे जिएंगे ये हमारे वश में ये हमारा निर्णे है अब वो निर्णे आज करना होगा दो बच्चे करे थे मेरे पास आए, तो समझ नहीं आ रहा है, मिस्का इस लगता है, कभी इधर सच, कभी उधर सच. जैसे कोई टिकेट काउंटर में जाए, चाहे रेलवी बूखिंग आफिस में जाए, या बस के बूखिंग़ आफिस में, या फिर एरपोर्त में जाए, और कहाँ बभुजी एक टिकेट देदो, क्या कहाँ एक टिकट देदो, तो वहां से क्या परश्ण अने वाला है, और यह कौन बताएगा? अंदर मता? मैं थो बता हूँगा ना? कौन बताएगा? एक दयाती आत्मी गया था railway station. बहुत दयाती था, बहुत भाजे की बात होगी वो. तो गया, बबुची एक टिकट दे दो. यह ने का कहा का टिकट पढ़ना जाया? कहा का टिकट? यह कहा का टि निरणय नहीं कर पाते हैं कि मैं अपने जीवन को कैसे जीऊं? मैं जीवन में कौन सा परणाम पाना चाहता हूँ? आप बताएगा? मैं जीवन में कौन सा परणाम पाना चाहता हूँ? कौन सा परणाम पाना चाहते हैं? खेत में आप कौन सी फसल पाना चाहते हैं? यह निर आप खेत में कौन सी फसल पाना चाहते हैं और जो फसल आप पाना चाहते हैं उसका बीज बोएं देहती अर्था है देहती उधारण है जो फसल आप खेत में चाहते हैं उसका बीज बोएं तो क्या होने वाला है उसी का उसी की फसल आने वाली है आप गेहूं की फसल चाहें औ और धान का बीज बोएं, सफल नहीं हो सकते, फिर कहें, आप कोई फसल ना बोएं, इसको इस दंग से सोचें, कोई बीज ना बोएं, तब क्या होने वाला है, जब आप कोई बीज खेद में नहीं बोंगें, तो क्या होने वाला है, जनते हैं, कोई फसल नहीं होगी, लेकिन ए है आप जीवन का निर्मान स्वतह नहीं करेंगे जीवन को आप अपने ढंसे नहीं निर्मित करेंगे तो अपने आप बरबाद हो जाएगा यह नियम है आप उसे सही दिसा नहीं देंगे इस शक्ति को सही धंसे मोड़ेंगे नहीं तो शक्ति दिखर जाएगी और आपके जीवत लिए कोई उपयोगी नहीं करते हैं अपनी शक्ति का हम ना संचे करते हैं ना उसका सही उपयोग करते हैं अनाम शक्ति शक्ति हमारी जो उर्जा भीतर है खबत होती रहती है खबत होती रहती है और अपने जीवन को बरबाद हम ही स्वयोग करते रहते हैं मैंने कहा था शुरूम कितना मुल्यवान जीवन है, अब कभ सम्हेंगे अंत में, अब यह अवसर है, हम फिर से जीवन को निर्मित कर सकते हैं, एक कुदारान में पिया था, तो सची घटना है, एक आदमी था, अगबार उठाया सुबा सुबा, बड़ा प्रसित आदमी था, उस आदमी था बड़ा प्रसित था, क्या हुआ था, एक कालम छपा था, स्रद्धान जली, तो स्रद्धान जली में, पुनी का फोटो छपा था, यह आदमी मर गया, वोगा क्या था, भोखा हो गया था, अगबार वालोत को एक सूचना गलत मिल गई थी, साइद उनका भाई मेरे लिए, फिर सोचा, चलो ठीक है, आखिर अकबार वालों ने मेरे विशे भी दिखा क्या है, अब तो मैं मर गया, वोगों को सब को पता है, मैं मर गया, तो मेरे विशे में लोगों की मान्यता क्या है, मेरे विशे में लोग कैसे महसूस करते हैं, कैसे विचार रखते है जरहां पड़ू गहां और जब उसके देखा तो क्या दिखा 쉽़ा है यहां आदम मौत का सवधागर था क्या लिखा था मौत का सवधागर था डाइनामाइट का निर्माता था जब बढ़ा इस PTRI.. ..मौत का सवधागर उनका हिंदर एक्तम हिलने लग जया, पर्शान हो जया हो, इसका मतलब है जब मैं मरूंगा, तो लोग मुझे मौत के सौधागर की रूप में याद करेंगे, आथे बन दिया, जो मेरे जीवन के यही पहरावाला चाहिए, लोग मेरे बारे में यही सोचे, उनने का नहीं कमाई थी, भाव संपत्ती कमाई थी वो, सबको उन्होंने ट्रस्ट बनाया, और क्या लिखा, इस संपत्ती के जो भी ब्याज मिले, जितना ब्याज मिले, दुनिया में, जो भी किसी भी छेत्र में सबसे बड़िया काम करने वाला हो, उनको पुरुसकार दिया जाए, यह कि इसी के लिए फिक्स रहेगा, और संस्ता एक कमिटी बठाए, डटित करती, जानते हैं उस पुरुसकार का क्या नाम है, उस पुरुसकार का नाम है, नोबेल पुरुसकार, समझ रहे हैं, सुने होंगे, उस वेक्ति का नाम था, अलपेट नोबल, उन्होंने क्या किया, जो म उनके पास तो औसर था, जब हम मरने लगेंगे, हमारे पास औसर नहीं रहेगा, लेकिन चुकि आप सत्सर में बैठें, इसलिए मैं फिर से कह रहा हूं, आपके पास औसर है, आप कभी भी अपने जीवन को बदल सकते हैं, यह हमेशा मान कर चलिया, हमेशा मान करके, क्या हो आता है, जनरली हम लोग की तो कमजोरी में बताता हूं, जब हम लोग सुनते हैं संतों से, की प्रोग छोड़ना चाहिए, लोग छोड़ो, मुम छोड़ो, द्वेश छोड़ो, प्रिशा छोड़ो, अंदर से क्या आवाज आती है, क्या आती है, अंदर से आवाज आती है, बात तो सही है, लेकिन यहां मैं नहीं कर सकता, सही है, यही आती है वाज, फिर से कह रहा हूं, एक होता है आदर्स, और एक होता है यथार्थ, आदर्स का मतलब, आदर्स का मतलब वह है जो हम होना चाहते हैं, ऐसा होना चाहते हैं, यथार्थ का मतलब है जो हम अनरो करते हैं जैसे मनें कहा ना कि अक्रोधी बनोगे निर्लोभी निर्मोई निश्कामी प्रेम पूर्ण जीवन जीवो यह सब क्या आदर्श है वो हम होना चाहते हैं अनभों क्या है यथार्त क्या है ग्रोध के विकार आते हैं मोह के विकार आते हैं बेश के विकार आते हैं वो है हमारा आदर्श और यहां है मेरा अनभो अनभो तो भीदर क्या होता है यहां मैं नहीं कर सकता बस वहीं है तर्णिंग कॉइंट आपको फिर से इस चीज को ध्यान देना है तो इस बात पर दोर करिए जहां से यहां आवाज पुठ रही है कि मैं नहीं कर सकता बस वहीं बदलना है आ मैं कर सकता हूँ यह हाद मिश्वास जगाने के लिए ऐशा आशावार वचन है मैं कर शकता हूँ क्यों नहीं कर सकता मैं यदि दुनिया में किसी ने यहां काम किया है तो मैं भी कर शकता हूँ सब्सक्राइब कर सकता हूँ जी दें यहां जीवन को पड़िक उत्राइब प्रकी कर, लाग पर लाग समुत्र के पेड़ में उतरते ही नहीं है कितने प्रशांत आए ऐसे ही जीवन का लेवल जब जीते हैं फिल पुर। कमाना खाना जीना लड़ना जगड़ना बस जीवन को समझू तुसरा से सब्स्क्वांसिस में जो आपका अउचेतनमन है वो आपके विचारों से अचुतर आह जाता है। जैसे मैं आपको बताओं मन की कितनी कांठे की सिति होती माननों यह है तो जैसे इतना लंबा है तो नौ भाग, आँग जो औज गोल जो एक भाग, दस मेंसे एक भाग वो चेतन मन है, चेतन मन का मतलब जो अंदर-अंदर जो हम सोचते नहीं है, निरना करते हैं, यह करूँ यह न करूँ, वैसा जाऊं वैसा न करूँ, यह सम्झाओं, यह सम्झे चेतन मन हैं, जिसको कहते हैं conscious mind, चेतन मन, और और चेतन मन जिसमें आदते सुरक्षित रहती हैं, संसकार सुरक्षित रहते हैं, ऐसा नहीं कि हर चीज को रोज रोज सीखें, जैसे रोज बुश्रटा पानना हो, सीखो और तब बुश्रटा पानो, तो हैरानी इग नहीं है, हमने सीख लिय करके भी बुश्रटा पहां सकते हैं, कैसे पहां सकते हैं, सब कांसे समैंडिन प्रोग्रामिंग है, उसी प्रोग्रामिंग के अधार पर आप सब काम करते रहते हैं, तो गलत प्रोग्रामिंग जब हो गई, यह तो पढ़ना में क्या आएगा, गलत, अग उसको रिप्रोग जब आप साफ टेवर डाल रहे थे तो एक मिष्टेफ हो गया, क्या मिष्टेफ हो गया? दो धन, दो बराबर पांच क्या गलती हो गई? दो धन, दो बराबर पांच ठीक है? जो भी साब आप प्रशन कोस्टियन करना चाहते हैं, क्या आएगा? गलत आएगा ना, क्यों? वहां पर फिडी गलत हुआ है जो साफ टेवर है वही गलत है तो जो उतन आएगा गलत आएगा, आप हम चाहते हैं, क्याएगा क्या करना होगा? बिल्कुल सरफ बात बता रहा है तो क्या करना होगा वो जो आप फिड की है न उसको बदलो क्या करना होगा दो धन दो बराबर पांच को बदल कर करना है दो धन दो बराबर चार अब क्या होगा अब जब डालेंगे तब उत्तर क्या आएगा सही तो हम क्या अंदर में क्या प्रोग्रामी कर चुके हैं, मैं नहीं कर सकता, सही कह रहा हूं, वही वो गया है na, मैं नहीं कर सकता, क्यों? क्योंकि आपका आत्मविश्वास जाकरित हुआ ही नहीं है, और मैं सुबह के सत्रम तोड़ा कहा था, कोई भी शक्ति जो सक्षे ही था शक्ति वह शक्ति जब उससे आफ प्रेइट करतें एक्टिवेट करते हैं उसको जाकृत करते हैं तो नहीं तो शक्ति अंदर अंदर वि lesi प्राय पढ़ी रहती है उसको जगाना पड़ता है कैसे जगाना पड़ता है जैसे दूद एक बिलास दूद दिया जाए और क्या हुआ दूद देने वाले ने क्या क्या उसमें दो चम्मच चीनी डाल लिया लेकिन हिलाया नहीं था चीनी जा करके कहां बैठ गई तली में अन पता चलता है ठीक है आप क्या करना है उसको यदि पता है कि चीनी है तो क्या करना है चम्मच लेकर के हिला देना है ऐसे ही अंदर की सक्ति को क्या करना है हिला देना है कैसे हिलाएंगे वो संकल्प से होता है आप जब संकल्प लेते हैं भीतर जोरों से कि मैं बदल के ही रह और जितना जटके से जब भीतर जाता है तो भीतर जो सोई भी सकती एक तम चंक्रित हो जाती है तो आगे दिखाई नहीं देती है लेकिन मन के भी ज्ञान को जिसनी समझेंगे न उसी दिन ये बास समझ में आएगी नहीं तो लोग कहते हैं न महातमा दो गुड़ी मत पिओ, स ऐसा उपदेश करने वाला भी क्रोध करता है चमा करें सही कराओं सही कराओं क्रोध ना करो ऐसा उपदेश करने वाला ऐसा लिखने वाला भी क्रोध करता है क्यों वैचारीक दृष्टी से तो मानता है कि क्रोध करना बुरा है लेकिन भावनाओं की दृष्टी से जो पीशली नहीं है और हमारी भावना ही हमारे विचारों पूर्जा देती है और जब तक कि आप की भावना नहीं बदलेगी Bhagien 가는 से काम नहीं होने आप को सोचते हैं कि लग ऑजरों करना दिवार अब रहना किसे कुछ नहीं होगा क्यूंकि आपने रिप्रोग्राम किया नहीं है उसको बदलना है भीतर से बदलना है तो कहने को मतलब यहां है भीतर बदलेंगे तो बाहर बनलेगा लोग कहते ना वेवार सुधारो क्या कहते हैं वेवार पवित्र करो चरित्र सुधारो क्या होता है फिर से करा हूं भड़ा ध्यान दिजिए चरित्र सुधारो वेवार सुधारो मैं बताओं चरित्र का मुल्य दो कोड़ी का है वेवार का कुछ भी मुल्य नहीं है मुल्य किसका है मुल्य है आतमा का मुल्य है चेतना का मुल्य है चेतना का यदि हमारी चेतना जहरीली है तो हमारा वेवार जहरीला होगा और हमारे चितना में यदि अम्रित है, मदू है, तो वेभार कहां से खड़ाब होगा? आप बताएं, भीतर में जो है वही तो बाह निकलेगा, यदि हमारे मन में कड़वाहाट नहीं है, तो वाणी में कड़वाहाट आएगी कहां से? एक ने बहुत सुन्दर दिखा है, आपके मुँझे कड़वे बोल निकलते हैं, आपका मन कैसा होगा? सुची जब इस वाद को पढ़ा भाएं तो आंखे बढ़ करके चुप कमाल की बात है आपके मुझे कड़वे बोल निकलते हैं आपका मन कैसा होगा देखे बंदू जब हम नल खोलते हैं न पानी वाल नल खोलते हैं तो पानी जब हम हाथ में लेते हैं तो पानी देख लेते हैं, पानी ऐसा है, और इसके आधार पर हम क्या अंदाज लगाते हैं, टंकी में यही पानी है, क्या कहा रहा हूं, नल के पानी को देख करके, हम अंदाज क्या लगा लेते हैं, टंकी में भी यही पानी है, ऐसे ही यह जो वाणी है ना, यह नल की तरह है समझ रहे हैं इंद्रियों में जो भी वेवार हो रहा है वो पानी की तरह इसको देख करके आपके भीतर जो सबकॉंसेस माइं जो भी टंकी है मन है उसका पता चल जाएगा आप भीतर से कैसे हैं कैसे हैं तो बाहर बदलने के पेक्षा आपको भीतर बदलना है आपके मन में जब प्रेम होगा आपके मन में सरद्धा जब जम जाएगी तो क्या बताना पड़ेगा कि बड़ों से प्रेम किया करो बड़ों के परदी सरद्धा किया करो गुरू के सरद्धा करो अरे कमाल की ब जिस दिन आपे महसूश करने लग जाएंगे तो यह वश्यक्ता है मेरी, फिन आपको भीतर से नहीं बदलना है, बाहर के में बहार को जबरदस्ती बदल कर आप जीवन नहीं बदल सकते, यह बहुत गलब तरीका है, बहुत गलब तरीका, किसी को जबरदस्ती सराथ छुड़ किसी को क्रोध ठोड़वा नहीं हो शकता है, नहीं हो शकता है, क्यों यदि मन में क्रोध के विचार आ रहे हैं, तो क्रोध छुटे रहे हैं, यदि मन में काम के चिंतन आता है, तो काम विकार से मुक्त कैसे हो सकते हैं, काम क्रिया से मुक्त कैसे हो सकते हैं, नहीं हो सकते ह पहले क्या है भीतर यदि मन में चोरी के विचार घुमड रहे हैं तो आप चोरी करम से कैसे बचे रह जाएंगे परिवर्तन तो भीतर होना है बाहर को कितना रोकोंगे आप हम लोग की दसा क्या है बताऊं जैसे एक जोपड़ी है अपड़ी हरा है और ऊपर दोर निकल रहा है हम क्या करते हैं जोबड़ी ऊपड़ चले गए दूआ रोको दूआ रोको दूआ नहीं नहीं होना चाहिए यह होंऑ तरीक अपनाते town के तरीक होंगा करते हैं दुआ को आप रोकेंगे उपर दुश्रा अस्तस निकलेंगे ना ऐसे हम रोक रहे हैं यह जितना हमारा विभार जीवन मेरा सब धुआ है क्या है वो धुआ है अध्रुमा का कारण तो नीचे है ना आप वहां जाके पुझाओ यह दुआ यह जो विभार है संदेश म मेरा विभार संदेश है सारा विभार संदेश सुबा से शाम तक चाहे मैं सब के बीच करूं चाहे मैं अकेले में करूं यह संदेश है कि मैं भीतर से कैसा हूं देखिए सहाब मैं एक बात बता हूं आपको लोगों के सामने हम विभार करने में बड़े साधान हो जाते हैं बहुत सवधान हो जाते हैं लेकिन जब अकेले में होते हैं असली रूप निखरता वहीं पर प्लेटो ने एक बड़ी हाथ रहनी लिखी है उन्होंने कहा इस जितने नैतिक वादी धार्मिक लोग है न बड़े बड़े आदर्श वादी और बड़े बड़े सताचारी लोग जो स्पीज भी देते हैं उनके सामने जाके बोला अच्छे बताओ एक बात मैं कहता हूं आपको कोई ऐसी दवाई मिल जा या ऐसी कोई ताभी मिल जा जिससे आप अद्रिश्य हो जाओ कोई न देखे आपको आप सब को देखे लेकिन आपको कोई न देख सके तो आपकी न प्र अप कहा कहीं है क्या स्तावीष जैसा व्हुर्ण का है लेकिन मालोब ऐसा हो तो तब लोगों में किया क्या मुश्किल है 앞 कि हम दिखते हैं लोगों के सामने इसनले खलक नहीं करते एक में बहुत सुन्दर गाइन लोग हमें सदाचारी को आते हैं हमें काते हैं सक्चन gentle man, good man लेकिन सच मुझ जिस दिन हमारी वास्थित्ता को लोग समझेंगे जानते हम क्या होगा हम में से बहुत ऐसे लोग है जिनको फांसी की सज़ा हो जाने चाहिए बाहर से सचन लेकिन घीतर से राप्षश छमा करें सही है अंदर से शैटान है एक ने बहुत सुंदर एकी स्पीज दे रहे थे motivational बता जिख जिकला लुने लिखा है इसी स्पीज दे रहे है लोगों से पूछा एको ये बताया कि आप लोगों में से कितने लोग जेल गये हैं कितने लोग जेल गये हैं जर हात उठाओ किसीने हाथ नहीं उठाया किसीने हाथ नहीं उठाया तब फिर पूछा गया ये बताओ आप लोग जेल क्यों नहीं गये हैं क्या पूचा? आप लोग जेल क्यों नहीं कहें? तो क्या उत्तर मिला है? एक ने क्या that? एक फड़ा मुखर आदमी था, तेज बोलने वालों, खड़ा हो गया और क्या कहता है? जेल इसलिए नहीं गए क्योंकि पकड़े नहीं गए सही बात है कि वर पकड़े नहीं गए है बाकी जेल जाने भर की गलती हम सब ने की है उसी को बदलना है उसी को बदलना है यह बाहर से बदलना है यह संदेश है, मैंने का ने संदेश है जैसे एक आदमी आये हमारे पास कड़े हो जाओका है आपके घर में आग लग गई है, तो मैं क्या करूँ एक बाड़ की पानी उठा करके उसी को पड़ डाल दूँ, अरे भई उस पर पानी क्यों डालते हैं, उस संदेश दे रहा है, आग लगी घर में और संदेश बाहत पर पानी डालें के तकाम चलेगा, ऐसे ही हम जो जीवन म जो कुछ भी वेवार हो रहा है, जो संदेश बीतर का दिया जा रहा है, उसको सुधार रहे हैं, चेतना बदलो, बीतर बदलो, जीवन को बदलने के लिए क्या बदलोगे, मैंने कल कहा था साय, क्या बदलोगे, घर बदलोगे, बदलोगे, और क्या, छोड़ो घर बदल दो सब कि अब सुद आइं तो कपड़ा नहीं बदला है को हमारी इसला क्या है मैं कई साहा कर तू हमडे difference अमधर नहीं हैं जो दिखाई देते हैं हम वह हैं जो हम सोचते हैं हम वह हैं जो सोचते यह नहीं हम दिखाई दे रहा है, मैं क्यों कह रहा हूँ, मुझे देखकर कम से कम लोग क्या कहेंगे, साधू है, यह कहेंगे न, साधू है, क्यों, मैं साधू के कबड़ा पहना हूँ, इसका फैदा होता है करी जगा, साधू कबड़े का फैदा होता है, लेकिन क्या सत्मुस साधू के कपड़ा पहनने मात्र से मैं साधू हो गया यदि मेरे मन में क्रोज के विचार आते हैं तो मैं क्रोधी हूँ न की साधू हूँ यदि मेरे मन में काम के चिंतन चलते हैं तो मैं कामी हूँ साधू कहे का द्वेश के चिंतन आते हैं तो मैं द्वेशी हूँ, इर्षय के विचार आते हैं तो इर्षयाल हूँ, मो के विचार आते हैं तो मो ही हूँ, जो विचार मेरे मन में है वही मैं हूँ, यदि मेरे मन के त्याद, वैराक, शाधना, ध्यान, चिंतन के विचार आते हैं तो मैं सा आपके मन की दसा क्या है, आपके पास कितना है, आप किल लोगों की बीच रहते हैं, उसका कोई महत्व नहीं है, महत्व है आपका मन कैसा है, केवल एक ही चीज है जीवन को बदलने के लिए क्या, मन, केवल मन को बदल करके ही जीवन को सुन्दर बनाया जा सकता है, जिसका मन स संदर है उसका जीवन संदर है, और जिसका मन खराब है, उसका जीवन खराब है. बन्धो इसी चित्त को बदलना है. भीतर में आत्ममिश्वा जगाना है. क्या मैं करशता हूं, मैं बदल सकता हूं, मैं बदल के रहूंगा. यह ज़टोडते हैं भीतर से, जिसे कहते हैं, वो भी काम नहीं कर रही है, यह कुछ रहन बताओं, जैसे आपको कहें, दोड़ो, दोड़ो जोषी, आपको एक कुस्तक की नाम में देंगे गुरुजी की, जड़ो जो सबसे प्रथम आएगा उसको सबसे बड़ी कुस्तक, तो कितना दोड़ेंगे आप, कंदुख लेके भाग रहा हो मारने के लिए आपको, तब कितना भागेंगे, आप बताइए मुझे, कितना भागेंगे उस समय, सही है, कहां से आ गई ताकत हो, पहले कहते हैं, पुरा दोड़ दिया कहां के, पुरी ताकत चुक गई, लेकिन अब ताकत कहां से आ गई, वो इस रिजर्व पोर्स आये न, वहां काम आई, अरे बचो, एक खरगोष था, उसको कुता देख लिया, जटा, भगा खरगोष, बिल्कुल, एक तम, दुम दभा करके, अई तना जोर शे भगा, और जा करके तिल्की कुछ गय, कुता जा करके बेंके पास बैट गया, अब अ स्वान महराज, तुम तो मेरे से तेज दोड़ते हो, और मैं तो धीरे दोड़ने वाला हूँ, फिर भी तुम कैसे नहीं पगड़ पाए, या वही मैं भी सोच रहा हूँ बेठे बेठे, आकिर हुआ कैसे, मैं तेज दोड़ने वाला और ये, तो अंदर से खरगोष ने क्य होगा, ऐसे ही जब आपकी शक्ति जो भीतर है, उसको जब आप जगाएंगे, तो वो फिर आपकी साधना में सयोग करने लग जाएगे, लेकिन हम जगाना जानते ही नहीं है, समस्या यहा है, और इसी दिए जीवन उपर उपर बस यूँ ही चला जाता है, जीवन के मात्वो और समझते ही नहीं है, मैं कह रहा था, अंदर में क्या पॉइंट है, जो मैं नहीं कर सकता है, जो कह रहे हैं, आप से कल सुबा से क्या जब करना है, मैं कर सकता हूं, मैं कर सकता हूं, मैं कर सकता हूं, और मैं करके ही रहूंगा, ये जिस दिन आप संकल पलेंगे, और मैं कह अब बीच में कहा था, कभी भी बदल सकते हैं, तेरी कभी भी नहीं होती है, चाहे जितनी बड़ी गलती आप से हो गई हो, तो कान खोल के सुन लीजिए, चाहे जितनी बड़ी गलती आप से हो गई हो, और जितने दिन से हो रही हो, आप बदल सकते हैं, आप बदल सकते हैं, आपकी जिन्दगी को बदल लें कितना समय लगेगा, कितना समय लगेगा, मैं बता जूँ, एक मिनट, किदना, एक मिनट से ही कम, मैंने पुस्तक ही पड़ी है, आपकी जिन्दगी सिर्फ एक मिनट में बदल सकती है, जब पुस्तक को देखा, हेडिंग को, इसके टैटील को, मैंने का यह सब लेखत लोग भटकाते हैं लेकिन मन हुआ कि लापड़ू और जब पढ़ा तो मैं भी स्विकार लिया सही कहता है इन आदमी आप कहते हैं कि साहब आप भी भटक गए मैं सही कहता हूँ वही है बदलने के टाएं जिस दिन आप ये निरणे लेते हैं मैं बदलना चाहता हूँ बस हो गया खता हूँ आज के पहले जो कुछ हुआ उसको समा आज तारीच से एक नया जीवन मैं सुल करता हूँ नया अध्याय लिखूंगा कोई रोग नहीं सकता आपको कोई रोग नहीं सकता आपको इस दुनिया में किसी की ताकत नहीं है यदि आप जीवन को बवित्र बनाना चाहें तो रोगे लेकिन आप अपने जीवन को सुन्दर नहीं बनाना चाहेंगे तो दुनिया में कोई ताकत नहीं जो आपको सर्योग कर सके सबसे ज़्यादा महत्पुन आप तुद है, आप स्वयम हैं, आप ही हैं अपने जीवन का निर्माता, आप ही बिगाडते हैं, आप ही बनाते हैं, हम स्वयम निर्माता हैं, मैं स्वयम निर्माता हूं, हर आदमी अपने जीवन का निर्माता है, जिस दिन ही आप कि दो जीवन में Whereaser अफ होना है। उंच उपना इसके तरीका में बताता आपूं तो सबसे पहला आपको क्या करना पड़ेगा, कहाना पड़ेँ चुक्या मेश ही मेरे जीवनर क का जिन्मेदार में हों. कितनी प्रतिसत्थ जिम्मेतारी लेने की जुरूद है कितना सो फंड्रेड निन्यानवे से काम नहीं चलने वाला है समझ रहें निन्यानवे प्रट्षेंट आपको मिल जाए परिच्छा में क्या पूछना है क्या पूछना है लेकिन यहां नहीं सवाद जीवन की बात है ना देखिये सहाब इसकुल में जो पढ़ते हैं न वो इसकुल की परिच्छा पास कराता है जीवन की परिच्छा पास नहीं कराता है और जीवन की परिच्छा पास करते ही नहीं है जीवन के पाट पढ़ने के लिए हमने कही एडिविशन लिया ही नहीं है इसलिए जीवन में ह हम अस्फल होते हैं, इस्कुल की परिच्छा पास करके नौकरी पा जाते हैं, पैसा कमाने लग जाते हैं, लेकिन क्या इतने मात्र से जीवन सफल हो गया, इतने मात्र से जीवन सफल हो गया, क्या आप पैसा कमा डालेंगे, बहुत सारा पैसा आज आएगा, तो करेंगे क्या, क्या होगा पैसे का, क्या इससे जिवन सपर हो जाता है, नहीं, पैसे से आगे एक बिल्टिंग खरी देंगे, गाड़ी खरी देंगे, कपड़े खरी देंगे, सोने चांदी खरी देंगे, जबी जाधात करी देंगे, खाने पिनी की चीजे खरी देंगे, तो क्या हो जाएगा इससे काम पुरा हो गया, क्या हम केवल रोटी से जिंदा रहते हैं, इसा मसी ने कहा है, you can not live by bread alone, आप सिर्फ रोटी से जिंदा नहीं रह सकते, मतलब केवल रोटी मिल जाए, केवल तपड़ा मिल जाए, इतने मात्र से काम नहीं चलेगा, केवल मकान एक मिल जाए, केवल गा जिस घर में रहते हैं, जिस परिवार में वहां से आपको प्रेम न मिले, स्रेह न मिले, विस्वास न मिले, आप जिंदा रहेंगे, केवल रोटी से जिंदा रहेंगे, नहीं रह सकते हैं, तो क्या इस सब चीजों को रुपिय से खरीच सकते हैं, क्या प्रेम को खरीच सकते विश्वास को खरी सकते हैं, इमानदारी को खरी सकते हैं, मन की शांती खरी सकते हैं, नहीं खरी सकते हैं, और क्या हमने उसके लिए कमाई किया हैं? मैंने कहा धना, वो सब सकती भीतर हैं, विश्वास, प्रेम, शांती, इमानदारी, विनम्रता, छमा, इस सारे गुण आपके बीतर है आव शेक्ता है उन गुड़ों को बाहर निकालने की आप जब उससे काम लेंगे उसका उप्योग करेंगे तभी बहाँ शक्ती बाहर आएगी नहीं तो फिर नहीं आने वाली है और उसक्ती सोई रहेगे छमा की शक्ती है तेकिन सोई रह जाएगे जीवन भर सोई रह आप नहीं कर पाएंगे जीवन में छमा बस क्रोधी कर पाएंगे द्वेशी कर पाएंगे मैत्री की शातना करी नहीं पाएंगे क्यों मैत्री की शक्ती को जागरेते नहीं कि हैं आप जिसके जीवन में में प्रेम नहीं है कैसा जीवन होगा वो जिसके जीवन में शांदी उस शक्ति को बढ़ाना मैं, सुबा की सत्र में कहा था, कि आप में चलने की शक्ति तीखाओ, कहा से दिखाएगे डिखा सकते, लेकिन जब आप चलेंगे, तो चलने की शक्ति प्रिगट हो जाएगे, म Clinton' शक्ति का जब हम प्र хочешь करते हैं, तो क्या होता है, शक्ति दिखाई देने लगती है, जब उप्यों करते हैं, शक्ति को जब शक्ति करते हैं, तब वह दिखाई देने लगती है, ऐसे ही छमा की शक्ति को जब आप शक्ति करेंगे, तो छमा दिखाई देगी, मैत्री की शक्ति को जब शक्ति करेंगे, तो शक्त जितनी बार शमा करते जाएंगे, छमा की शक्ती बढ़ती चलिजाएंगे. जितनी बार मेत्री की साधना करेंगे, मेत्री की सक्ति बढ़ती चली जाएगी, विश्वास की साधना करेंगे, विश्वास की सक्ति बढ़ती चली जाएगी, लेकिन हम ठिक उल्टी सक्ति का प्रयोग करते हैं, क्रोध का प्रयोग करते हैं, द्वेश का प्रयोग करते हैं, लड़ाई जगड़े का प्रयोग करते और इसके वही पृति होती है एक ही पाइंट मैंने कहा ना वही है वही है वही है वही है जहां से क्रोध पैदा होता है बिलकुल वही बैठा हुआ है बैठी हुई है छमा आप ध्यान दिजिए एक इसी इतनी पदली रेखा है जिसका को अिका Cum практи आपको जहां पर क्रोध है आपके बीतर के विलकुल सटा हुआ वहीं बैठी है जैसे मैं इसको नहीं बताओ आप क्रोध कप करते हैं क्रोध कप करते हैं जब कोई आदरी के मन के प्रत्रकळ्ययों वार करता है भी मेवार प्रत्रकुल घटना घटती है अन्यारपुड़े में वेभार करता है, तभी तो क्रोध करते हैं, कब करते हैं क्रोध, इसी समय ना, उसी समय क्रोध करते हैं इसका मतलब आपको सुरूप नहीं है, कुरहधार आपको सुरूप नहीं है, सुरूप बहुत हर समय होता ना, उन्होंने कहा कि क्रोध वही है, कब जब कोई गलत वैभार करता है, तब दूसरी बार, छमा आप कप करेंगे, इसको सोच लेए, छमा आप कप करेंगे, बीना कार आंकित नहीं करेंगे, बिना कारण के क्रोध नहीं, तो बिना कारण के छमा भी नहीं, ऐसा थोड़ी रास्ते रास्ते जा रहे हों, और कहें, नमस्कार, नमस्कार, आपको मैं छमा करता हूँ, वो कहें, काहे का छमा भाई, काहे का नमस्कार, तो समझ में आएगा, नहीं आए जब किसी ने आपके साथ गलत वेवहार किया है तब छमा करेंगे वहीं पर है दोनों अब आप वहीं पर लिड़ा लेना है उस क्रोध की शक्ति को बाहर निकालों कि छमा की शक्ति को बाहर निकालों बस यहीं है चुनाओं आपका जीवन चुनाओं का जीवन है आथ चुनाओं करते है यति आप लंबा बे समय तक की परोध करते आ रहे हैं तो आप क्या होगा परोध जल्दी निकलेगा क्यों ऊपर है वह जल्दी निकलेगा फट से बाहर आएगा खमा को चुकी प्रेयोगी नहीं कि इसलिए वह और जब बाहर करते जाएंगे तो जो ग्रोध है क्या होगा वो छोटा पढ़ता जाएगा छोटा पढ़ता जाएगा नहीं कुछ आणा बता हूं सब लोग जानते हैं हम लोग सब पढ़े हैं एक लकीर खीची गई एक लकीर खीची गई और कहा गया इस लकीर को छोटी कर दो तो बिना का चाकुड़ कैसे करेंगे पता है।indi देंगे रेज अपाना का च्टी जो क्रोध को सब्हक्रा है किससे करते जो कोई कि सबसंद्री और क्रोध करों कि नहीं हुदता, बिश्वचर्णादा का व्हार वो दबता चला जाएगा, लेकिन अभी तक हमने प्रयोग ही नहीं किया है, सत्रता का प्रयोग करते हैं, कोई बाद है दुष्मान है, मैत्री का प्रयोग नहीं करते हैं, प्रेम का प्रयोग नहीं करते हैं, और आपको जान बुझ कर करना प्रमें, फिर फिर कह रहा हूं, जी πिठाइब तष्बा दियान के पस्षाट और ऐसा भाव की जगाव की अंदर से एक तरंग निकल रही है मैत्री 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 next जब आप घरना करते हैं, जब आप सत्रुता करते हैं, आप भीतर अपने आपको तोते हैं, बहुत नुक्षान करते हैं, लेकिन जब मैत्री करते हैं, जब प्रेम करते हैं, बहुत फाइदा मन होता है, इसलिए बंदो जितना हम धन के महत्यों को समझ रहे हैं, पादिके महत्यों को समझ रहे हैं, भावतिक एस्वरी के महत्यों को समझ रहे हैं, जिस दिन अपनी क्वालिटी को, जिस दिन अपने शद्गुणों को, जिस दिन अपने भीतर इशक्ति के महत्यों को समझेंगे, हम जगाना सुरू कर देंगे, इसका मतलम नहीं कि आपको धन नहीं कवाना है, मकान नहीं बनाना है, कपड़ा नहीं खरीदना है, है, it is necessary but not enough, यह समझ दिजा आप, यह आवश्यक तो है, लेकिन परियाद तो नहीं है, जैसे मकान बनाते हैं, मकान बनाते हैं, तो क्या करते हैं, निव भरते हैं, निव में पत्थर, कंकर, सरियाब, सब कुछ जाते हैं, सिमेन डालते हैं, क्या वो मकान है, निव बना दिया मकान हो गया, नहीं हो गया, तो क्या बिना निव के मकान बन जाएगा, निव आवश्यक है, निशेशरी है, लेकिन परियाद नहीं है, ऐसे ही भ परियाप्त नहीं है, परियाप्त है जीवन में मैत्री, जीवन में प्रेम, जीवन में शांति का अनभव हो, वह जीवन का क्या मतलब है, जीवन के फ़ल में केवल मौत फले, केवल मौत फले, अंत में केवल मौत, क्या होने वाला है हम लोग, अंत में क्या होने वाला है, मौत क्या उस जीवन का महत्व है जिस जीवन में महा जीवन का अनभो नहीं किया गया जिस जीवन में शांति का अनभो नहीं किया गया जिस जीवन में मोख्च का अनभो नहीं किया गया वह जीवन गयर था है वह जीवन गयर था है तालमूद में कहा गया है परमात्मा यह नहीं पूछेगा आपसे कि आपने कौन-कौन सी गल्तियां की हैं वो नहीं पूछेगा बड़ा उदार दिल है वो गल्तियों पर ध्यान नहीं देता है वो क्या पूछेगा? वो क्या पूछेगा? वो पूछेगा कि तुम्हें सुख के लिए अवसर दिया गया था तुमने सुख के लिए क्या जीवन दुख भोगने के लिए मिला है लडाई ज़ड़ा करने के लिए मिला है दुश्मनी करने के लिए मिला है सब Muk महाजीवन का नहीं क्यों जीवन का जीवन क है कर उस जीवन के लिए मौत फलने वाला है अंत में और मौत का फल कोई अर्थ नहीं आने वो तो अपने आप आने वाला है, अपने आप मौत होने वाली है, इसका क्यामत में निकलता है, इसी जीवन में हमें काम करना है, और तब होगा जब आप मन को सुंदर बनाएंगे, बस एक ही काम करना है, मन को तो शुंदर बनाना है, तो ही जीवन बनेगा, यह सब चीजें हैं, मैं करा था, सब conscious mind को हमें reprogram करना है, तो reprogram के लिए मैंने कहा, कि हम मैं कर सकता हूं, मैं कर सकता हूं, यह मैं कर के ही रहूंगा, जब बार बार उस चीज को आप create करते हैं, तो अंदर जो सब conscious mind में क्या होत तो क्योंकि हमने उसको बदल दिया है जब बी प्रोग Townley घृत क्वार्वार बदलने रगे behavior Choo में रश्वाव बदलने रगता आए सफ़ाव गदलना बहुं सब्यारुFun लivia करो जब पोकरतनाफ बेनार मिश्वार के अरफिक क्वास्य मांन से लिए घ्या प्री करने से जब तक आप अकेले में बैट करके, आप इस अवस्था में नहीं पहुचेंगे, जिस समय पुरा रिलेक्षेशन की अवस्था हो और पूरी प्रोग्रामिग आप करते हैं, तर जाकर के भीतर वो थोड़ा बदलता है, और साथ साथ में विस्वास, आप में पूरा विस्वास होना चाहिए, कहीं अविस्वास किये, साथ मेरे से नहीं हो पाई रहे हैं, बस खतक वहीं पाई, नौ मन दूद बटोरी के ठिके किया विनास, जैसे बहुस सारत दूद बटोरे और उसमे एक निपुली चोड़ दिये, ये जो अविस्वास है ना, आप फिर पीछे ड़के लेता है, फिर पीछे आपको पूरा विश्वास करना है कि मैं करशकता हूँ, और जब आप कहने लगते हैं मैं करशकता हूँ, आप विश्वोई भी सकती जाती है और आप लिए सयोग करने लगती है, बंदू ये बदलना बहुत ज़रूरी है, सत्संग सुनते सुनते बु लेकिन बदलता नहीं है, धीतर से इसी करन नहीं बदलता है, मैं बंकर रहा हूँ, मैं ले लिया, मैं आभारी हूँ कि मेरी बातों को सुनकरके आपने कम से कम बदलने का सन खलब लिया। अभी ये उपर से चला गया है, तो साहिब कहते हैं न, मन को दिल तक जानिके मत कीजे विश्वास, साधु तहां तक भय करे, जहां तक पिंजर सांथ, मैं जाना मन मर गया, मर के हुआ भूत, मुए पीछे उठ लगा, ऐसा मेरा पूत, और फिर से उठकर खड़ा हो जाता है, बाषके मन दक भय के जहां तक भूत घिंजर सांथ, बहुत जरूरी है, लेकिए चेपित जोर से होता है न, पदल जाता है, पुरी तरह पदल जाता है, कहाँ जाता है, हमात्म्व बुद्ध चहा साल से साधमा कर रहे हैं, बुद्ध प्राक्ति नहीं निकिते, एक दिन बो चूँगोनहीं, चाहि मौट हो जाए, आप mirat皆 संकल्प से क्या होन उसी रात को, उसी रात को उन्हे वो धी की प्राभ्ति फिली है वह आदीस संकल्प करता होगा, एक parked बदल जाता है एक departयाता है कभी भी बदल सकता है इसलिए हमें कभी भी हारना नहीं है, हमें चीदना है, हमारा सभाव प्रोध नहीं है, शीतलता है, शीतलता, उसका अनभो करना है, जो तो आग है, उसमें गर्मी लगती है, ताव लगता है, लेकिन शीतलता अपना सरूप है, उसमें महशूश करना है, जब हम करेंगे, होगा कर दो कर दो झाल झाल झाल